हेलो एवरीवन गुड मानिंग वेलकम तो माई यूटूब चैनल और आज का टॉपिक फोड़ा सा सेंसिटिव है वुमन्स के लिए है स्पेशली गल्स के लिए है और बॉइस भी देख सकते हैं उन्हें जनरल नॉलेज बिलकुल रखना है तो मेरा जो टॉपिक है वो है बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है उसका रीजन का है कई बार मैंने ऐसी भी कंडिशन देखी है जिसमें इतना ज्यादा पेन होता है कि उन लोगों को दवाई की या कई बार इंजेक्शन की जरूद भी पढ़ती है तो अगर ऐसा कुछ है तो यह एबनॉर्मल है एशली क्य रूटीन चेंज करने की बहुत जरूरत है पीरिट्स के डेली ना होने मतलब की जो उसका रूटीन है वो ना होने के रीजन क्या हो सकते हैं मैं पहले बता देती हूं आपको कि क्या रीजन से एक तो आजकल की जो डाइट है फास्ट फूड खाना अलकोहॉल लेना बीर लेन है और प्रेगनेंसी में इसके जो रिजल्ट है आप बहुत गिल्ट करेंगे उस टाइम इससे अच्छा है कि अगर आपको यह प्रॉब्लम अभी हो रहा है तो सीधा डॉक्टर से एडवाइज ले अगर यह हलका कुलका है तो उसके लिए नॉर्मल डेली रूटीन में अप होता है कुछ लोगों में दर्द होता है कुछ लोगों में हार्मोनल इंबलेंस इससे चिट चिटाहत कुछ भी अच्छा ना लगना कोई कुछ कह रहा है तो गुस्टा आजाना ऐसी बातों पर ओवर रियक्शन जो बाते बहुत लाइट हैं हमारी नॉर्मल लाइफ में हम पर रियक्श कर जाते हैं तो यह चीज़े चलती है थोड़ा सा अगर आप माइंसेट कर ले कि हां मेरको मुझे पीरियेट से पहले मूद स्विंग हो रहे हैं तो आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं कहीं न कहीं दूसरी चीज़ अच्छी डाइट ले रहे हैं एक्सराइस कर र प्राइब लेज़े वरना अगर बिल्कुल कर चुके हैं तो एक एडवाइज है एक स्टार्टिंग से स्टार्ट कीजिए सबसे पहले में बता देती हूं जिन लोगों को पेन होता है उनका एक सबसे अच्छा रिजल्ट है रिजल्ट के लिए वेट करना पड़ेगा ऐसा आपको महीने दो महीने और छह महीने देने पड़ेंगे अगर आपको वाली कंडिशन है जिसमें आपको पीरेट्स में बहुत ज्यादा पेन हो रहा है इंग्जेक्शन और मैडिसन की जरुत हो रही है तो योगा जोइन कर लिजे आप सिर्फ सुबह ना आदे से एक घंटे योगा कीजिए आप योगा कीजिए इसके बाद आपको six month बाद ये problem ही नहीं होगी आप को जितना फोबिया हो गया उस पेन से वो होगा ही नहीं तो ट्राइ कीजिए योगा में जितनी पावर है इंचीजों को बिल करने की किसी भी चीज में यह लेकिन इसके लिए बहुत पहले से दही हो गया ठंडी चीजे हो गई खटी चीजे हो गई इनको ना खाएं और मोट सिंग्स का प्रॉब्लम है तो उसको आप नैचुरली अच्छी डाइट से कंट्रोल कर सकते हैं कहीं उस चीज पर कंट्रोल है अगर अच्छा नहीं लग रहा है तो कोई नहीं हमें चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजेगा कमेंट जरूर कीचेगा और अपने फीडबैक जरूर दीजेगा थैंक यू